अब पिछले कुछ दिनों से मैं एक चीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा नोट कर रहा हूँ इंटरनेट पर, and that is Cody Rhodes और Roman Reigns का कंपैरिजन। लोग बातें करने लग गए हैं कि भाई Cody Rhodes तो बोरिंग है, Roman Reigns को वापस लेकर आओ, उसको वापस चैंपियनशिप दो, Roman Reigns को देखने में मजा आता था, उसकी चैंपियनशिप रेन कितनी तगड़ी थी, Cody Rhodes की तो बहुत ज़्यादा बोरिंग है। तो इस तरह के कंपेरिजन जो है वो हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं इंटरनेट पर, एंड इसकी वजह से आप इंटरनेट पर कह सकते हो कि Cody Rhodes को थोड़ी बैकलैश भी मिल रही है। और मेरे ये समझ से बाहर है कि क्यों इन दोनों लोगों का कंपेरिजन हो रहा है, जबकि इन दोनों का कंपेरिजन का कोई सेंस ही नहीं बनता। इन दोनों में बस एक ही सिमिलैरिटी है कि ये दोनों एक ही चैंपियनशिप ले रहे हैं, बाकी इनमें कोई सिमिलैरिटी नहीं है। I don't know why WWE के जो ये फैंस हैं कुछ इंटरनेट पर ये क्यों इन दोनों लोगों को कंपेयर कर रहे हैं। आइए बात करते हैं इस पूरे मुद्दे के बारे में इस वीडियो के अंदर। So hey buddies, welcome to our channel and I am back with new video. Channel पर नए हो Roman Reigns के या Cody Rhodes के जिस मर्जी के फैन हो भाई सब्सक्राइब जरूर कर लेना, लाइक भी कर देना अगर अच्छी लगेगी वीडियो। अब देखो Cody Rhodes को एज चैंपियन हुए हुए अभी लगभग दो महीने हो चुके हैं एंड दो महीने उसको हुए हैं और लोग जो है वो कंपैरिजन उसका शुरू करना स्टार्ट कर चुके हैं Roman Reigns के साथ, जो कि लगभग चार साल चैंपियन रहा था। बट मेरे हिसाब से इन दोनों का कंपैरिजन बिल्कुल ही लॉजिक नहीं बनाता है, क्योंकि इन दोनों का कंपैरिजन होना ही नहीं चाहिए। एक जो चीज है जो इन दोनों के बीच में सिमिलर है that is championship. उस चैंपियनशिप बेल्ट के अलावा इन दोनों में कुछ भी सिमिलर नहीं है। क्यों इन दोनों के बीच में कंपैरिजन नहीं होना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, आइए उस पर अब आते हैं। तो देखो सबसे पहला रीजन कि भाई बेबी फेस प्ले कर रहा है Cody Rhodes और हील प्ले कर रहा था Roman Reigns. तो एक बंदा जो हील प्ले कर रहा है, एक बंदा जो बेबी फेस कर रहा है, आप इन दोनों को कंपैरिजन नहीं कर सकते हो, क्योंकि आज की डेट में बेबी फेस प्ले करना ज्यादा डिफिकल्ट है as compare to heel play करना। I am not saying कि हील प्ले करना बहुत ईजी है। एक होता है हील प्ले करना नॉर्मल, एक होता है Roman Reigns जैसा हील प्ले करना जिसने इतना तगड़ा काम किया है जिसके बाद उसको अप्रिसिएशन मिली है, तो वो अलग चीज है। बट अगर आप सिर्फ बेबी फेस और हील की बात करोगे तो बेबी फेस प्ले करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। फैन से वो चीयर्स दिलवाना रेगुलरली ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, क्योंकि आज की डेट में लोग बहुत ही जल्दी बोर हो जाते हैं किसी भी चीज से। और ये हमने देखा है पास में भी भाई, जब Roman Reigns baby face play करते थे तो फैंस उनको पसंद नहीं करते थे, जबकि उन्होंने इतना ट्राई करा इतना ट्राई करा बट नहीं कर पा रहे थे। इधर Cody Rhodes ने भाई वो चीज सक्सेसफुली अभी तक तो करी है। दूसरा रीजन कि भाई Roman Reigns की चैंपियनशिप रेन लगभग चार साल की रही थी और इधर आप Cody Rhodes की अगर बात कर रहे हो तो सिर्फ दो ही महीने उसको हुए हैं। तो एक बंदा जिसने लगभग चार साल तक चैंपियनशिप अपने पास रखी और दूसरी तरफ एक बंदा जिसके पास अभी दो ही महीने हुए चैंपियनशिप रेन में, तो भाई आप कैसे कंपेयर कर सकते हो? It's like कि आप सचिन तेंदुलकर को शुभमन गिल से कंपेयर कर रहे हो या फिर शुभमन गिल को आप विराट कोहली से कंपेयर कर रहे हो, नहीं कर सकते हो आप कंपेरिजन। यार आप ये देखो उसने कितने लंबे समय तक चैंपियनशिप रेन रखी है, यहाँ पर अभी दो ही महीने हुए हैं। दूसरी बात, शायद कुछ लोग ये बोलेंगे कि यार जब Roman Reigns चैंपियनशिप जीता था तो एकदम से वो तगड़ी हो गई थी, इंपैक्टफुल थी और शुरू में दो महीने में ही लोग उसके बारे में बात करने लगे थे। तो देखो उसका भी रीजन कुछ और है। उसका रीजन ये है कि जब Roman Reigns चैंपियनशिप जीता था तो उस वक्त उसने एक तगड़ा हील प्ले किया था, यानी कि वो स्ट्रेट अवे हील में कन्वर्ट हो गया था, टर्न हो गया था, जबकि वो उससे पहले बेबी फेस प्ले कर रहा था। दूसरा रीजन कि Roman Reigns की एक बहुत बड़ी रिटर्न भी हुई थी। और तीसरा रीजन जिस तरीके से वो पॉल हेमन के साथ पेयर वगैरह हुआ वो सारी चीजें, तो इस वजह से Roman Reigns की जो चैंपियनशिप रेन है वो स्ट्रेट अवे एक इंपैक्टफुल चैंपियनशिप रेन बन गई थी।
इधर ये सारी चीजें Cody Rhodes को करनी जो पड़ रही है। यहाँ पर ना ही Cody Rhodes की अभी रिसेंटली कोई रिटर्न हुई है, उसकी रिटर्न हुए भी भाई बहुत टाइम हो चुका है, और ना ही उसने कुछ टर्न किया है, हील में टर्न या फिर बेबी फेस में टर्न, जिसकी वजह से वो इंपैक्ट आए। उसने बस नॉर्मल चैंपियनशिप रेन को जो है वो आगे कंटिन्यू किया है और उसका जो गिमिक है, उसका जो कैरेक्टर है, वही है जो चैंपियनशिप जीतने से पहले था। तो मेरा मानना है Cody Rhodes को भी टाइम दो, बहुत ज्यादा चीजें हैं जो वो कर सकता है चैंपियनशिप रेन में। इनक्रेडिबल वो काम ऑलरेडी कर रहा है, चाहे वो क्राउड की तरफ से रिएक्शन हो, रिएक्शन उसको अच्छा मिलता है अभी भी, पॉप वगैरह उसको अभी भी अच्छी मिलती है, मर्चेंडाइज में वो अच्छा काम कर रहा है, पोस्टर बॉय वो है, तो वो अपनी तरफ से हर चीजें अच्छी कर रहा है। हाँ, आप wwe को ब्लेम कर सकते हो कि wwe उसको स्टोरी लाइन्स अच्छी दे सकती है और ओपोनेंट्स और ज्यादा बेटर और ज्यादा तगड़े दे सकती है, पर जितना wwe उसको दे रही है उतना वो करके दे रहा है उसमें। अगला और काफी मेजर रीजन है कि भाई जो Roman Reigns अपना कैरेक्टर प्ले कर रहे थे चैंपियनशिप रेन के साथ, उसके साथ bloodline थी, यानी कि उसके साथ पॉल हेमन पेयर थे, उसके साथ जिमी ऊसो आ गए थे, जे ऊसो आ गए थे, उसके साथ बाद में सोलो सिकोआ भी आए, then Sami Zayn भी आए। तो ये सारी चीजें you know Roman Reigns की चैंपियनशिप रेन को और ज्यादा इंटरेस्टिंग और ज्यादा तगड़ा बना रही थी। और इधर अगर आप देखो तो कंपैरिजन में Cody Rhodes सिर्फ अकेला है भाई, उसके पास ना ही कोई मैनेजर है, उसके पास ना ही कोई भाई बंधु है, वो अकेला ही चीजें कर रहा है। तो एक बंदा जिसके पास इतनी ज्यादा लग्जरी है कि उसके पास bloodline है, ये सारे लोग हैं, और उधर एक बंदा जो अकेला है, तो आप कैसे कंपेयर कर सकते हो? You know obvious सी बात है कि भाई bloodline क्योंकि इतने ज्यादा मेंबर्स थे तो उनके पास बहुत ज्यादा स्टोरीज थी दिखाने के लिए या बताने के लिए। इधर Cody Rhodes अकेला है भाई करने के लिए, तो अकेला वो क्या करेगा, मतलब वो अकेले किससे लड़ेगा, किसको मुक्का मारेगा, किसको हक करेगा। उधर क्या था, Roman Reigns के पास ये सारे थे भाई, भाई बंधु थे उसके पास, कभी वो अपने भाई को मार रहा है, कभी हक कर रहे हैं, कभी उन्होंने टर्न कर रहा है कोई एक दूसरे के ऊपर, कभी bloodline में कोई और मेंबर ऐड हो जा रहा है, फिर वो फन वगैरह वाले सेगमेंट्स चल रहे हैं। तो Roman Reigns की चैंपियनशिप रेन इसलिए ज्यादा इंटरेस्टिंग थी क्योंकि उसके पास bloodline थी और bloodline के पास अपनी स्टोरीज थी बहुत ज्यादा दिखाने के लिए फैंस को। कंपैरिजन में इधर हम देखें तो Cody Rhodes बेचारा अकेला है। और हाँ, जो लोग शायद गलत समझ रहे होंगे कि भाई मैं Roman Reigns की साइड नहीं ले रहा हूँ, मैं Cody Rhodes को you know बड़ा दिखा रहा हूँ या ऐसा कुछ बोल रहा हूँ, तो नहीं, जिसको पता है उसको पता है मैंने Roman Reigns की कितनी तारीफ करी है इस चैंपियनशिप रेन की। मैंने ये तक बोला है कि ये ग्रेटेस्ट चैंपियनशिप रेन है, और ना मैं ये बोल रहा हूँ कि Cody Rhodes Roman Reigns से बेटर हो गई ये वो, सो नहीं, ये कुछ बात नहीं कर रहा हूँ मैं। सिर्फ मैं यहाँ पर ये मुद्दा क्लियर करना चाह रहा हूँ कि भाई कंपेरिजन दोनों का नहीं करना बनता है, दोनों की चैंपियनशिप रेन का कंपेरिजन करना बिल्कुल ही नहीं बनता है, because बहुत ही अलग अलग दो चीजें हैं। हाँ, अगर तुम्हें फिर भी कंपेरिजन करना है तो भाई Cody Rhodes की इस चैंपियनशिप रेन का कंपेरिजन तुम Roman Reigns के बेबी फेस वाले कैरेक्टर के साथ करो, जिस वक्त वो चैंपियनशिप जीता था एज बेबी फेस और जिस वक्त वो अकेला था, तो वो अकेले वाले Roman Reigns, वो बेबी फेस वाले Roman Reigns का कंपेरिजन अगर आप आज के Cody Rhodes से करोगे फिर मेरे को बताओ कि भाई किसमें ज्यादा मजा आ रहा है। तो इसलिए भाई वो चैंपियनशिप रेन खत्म हो चुकी है, उस चैंपियनशिप रेन को वहीं तक रहने दो, because वो championship reign greatest championship reign है, उससे आप किसी भी चैंपियनशिप रेन को कंपेयर करोगे ना तो बनता ही नहीं है, मतलब क्योंकि वो चैंपियनशिप रेन बहुत ही अलग लेवल पर जा चुकी है, Roman Reigns अलग ही लेवल पर जा चुका है, वो लेजेंड्स वाले लेवल पर जा चुका है। इधर Cody Rhodes at the other hand बेचारा वो अभी नया नया आया है, you know सारी चीजें कर रहा है, चैंपियनशिप रेन जीता है, वो अपनी तरफ से मेहनत कर रहा है, अच्छे मैचेस दे रहा है, तो डेफिनेटली वो अपना काम कर रहा है। जो Roman Reigns ने काम किया है वो उसने अपना काम किया है, इधर Cody Rhodes अपना काम कर रहा है, तो कंपेरिजन दोनों का ही नहीं बनता है। Cody Rhodes को अगर आप टाइम दोगे, थोड़ा और टाइम उसको मिलेगा चैंपियनशिप रेन में, तो अच्छे मैचेस और अच्छी स्टोरी लाइन्स इसमें भी आने वाली है। रॉक और Cody Rhodes बहुत ही इंटरेस्टिंग वो स्टोरी लाइन होगी। Then Cody Rhodes जब गुंथर के साथ आएंगे तो वो इंटरेस्टिंग स्टोरी लाइन होगी। बीच में हो सकता है कि रैंडी ऑर्टन के साथ वो आई फ्यूड में वो इंटरेस्टिंग होगी। जॉन सीना भी मे भी आ जाए, ब्रॉक लेसनर क्या पता एक बार फिर से Cody Rhodes के सामने आ जाए। Then सेथ रॉलिंस भी हैं, ड्रू मैकेंटायर भी हैं। तो अभी हैं भाई Cody Rhodes के पास बहुत ऐसे ऐसे मैचेस जो कि अभी तक हमने कभी नहीं देखे हैं पास में, जो कि काफी इंटरेस्टिंग हो गए। अभी wwe थोड़ा हल्का हाथ रख रही है, जिससे मैं वैसे एग्री नहीं करता हूँ। I wanted कि you know WWE straight away Cody Rhodes को एक बहुत बड़ी बैंगर ऑफ स्टोरी लाइन देती, क्योंकि Roman Reigns के इतने हिस्टोरिकल चैंपियनशिप रेन के बाद आप किसी और को चैंपियनशिप रेन दे रहे हो तो एक बड़े बैंग के साथ आपको शुरू करनी थी। बीच में आप भले ही हल्का कर देते बट शुरू में आपको तगड़ी स्टोरी लाइन देनी थी। वैसा wwe ने नहीं किया है, बट उसमें Cody Rhodes की कोई गलती नहीं है या उसके काम की कोई गलती नहीं है कि वो अच्छा काम नहीं कर रहा है या फिर you know वो अच्छा प्ले नहीं कर रहा है कैरेक्टर एंड ऑल। वो wwe की वहां पर गलती है, वो उनका फॉल्ट है। रही बात कि wwe के शोज बोरिंग हो चुके हैं सडनली, तो उसमें सिर्फ Cody Rhodes की गलती नहीं है भाई। उसमें आप ये भी देखो कि डेमियन प्रीस्ट को आपने वर्ल्ड चैंपियन बनाया तो वो क्या उस चैंपियनशिप के साथ कर रहा है, क्या वो उतना अच्छा लग रहा है या फिर वो उतने लेवल का लग रहा है? नहीं। तो उसमें भी आपको कोई खास मजा नहीं आ रहा है वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप में। हाँ, मैकेंटायर अब पिक्चर में आ चुका है तो ये लग रहा है कि मैकेंटायर चैंपियन अगर बनता है तो वो काफी इंटरेस्टिंग होगा, तब काफी इंटरेस्टिंग हो जाएगी वो वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप वाली पिक्चर। बट ये डेमियन प्रीस्ट के साथ उतना मजा नहीं आ रहा है जितना आना चाहिए था। इसके अलावा भी अगर आप देखोगे तो रेसलमेनिया के बाद सडनली रॉक गायब हो गए, then Roman Reigns भी गायब हो गए। तो भाई ये सारी चीजें भी आप देखो ना कि भाई ये भी तो चीजें हो रही है ना जिसकी वजह से इंटरेस्ट कम हो गया है सडनली wwe। अभी आप रॉक को लेकर आ जाओ, अभी आप Roman Reigns को लेकर आ जाओ, अभी आप ब्रॉक लेसनर को ले आओ। एंड हाँ, सीएम पंक, उसका नाम मैं भूल ही गया, सीएम पंक भी नहीं है ना अभी रेगुलर शोज पर। तो सुपरस्टार्स गायब हो चुके हैं भाई बहुत बड़े बड़े, तो उसकी वजह से अब अकेला Cody Rhodes क्या ही करेगा। दूसरा wwe ने उसको स्टोरी लाइन ही वैसी दे रखी है तो फिर वो मतलब ज्यादा क्या ही कर सकता है इस चीज में। हाँ, एक और इंटरेस्टिंग चीज कि ये जो सारी चीजें चल रही है ना ये इंटरनेट पर चल रही है। क्राउड अभी तक उसको बू नहीं कर रहा है Cody Rhodes को, अभी भी क्राउड उसको चीयर करता है, उसके नाम को चैंट करता है। कहीं पर वो नहीं भी होता तो उसके नाम के चैंट्स भी हमें बीच बीच में देखने को मिल रहे हैं। तो उसको प्रॉपर वही रिस्पॉन्स मिल रही है क्राउड से जो उसको पहले मिल रही थी। ये जो सारी चीजें हो रही है ये सिर्फ इंटरनेट वाली चीजें हैं। हो सकता है उसमें कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो कि Roman Reigns के डाई हार्ट वाले फैंस होंगे, जो कि किसी को भी हेट देने ही वाले थे जो भी Roman Reigns से चैंपियनशिप लेता। तो उन्होंने वो पहले से ही उनका माइंड सेटअप था कि भाई उनको हेट देनी देनी है, चाहे वो Roman Reigns से कोई भी चैंपियनशिप लेता, और वैसा ही वो कर रहे हैं। बाकी जो रियल ऑडियंस है जो क्राउड में हमें देखने को मिल रहा है वहां से भाई Cody Rhodes को कोई बैकलैश देखने को नहीं मिल रही है। तो I hope लंबी ये वीडियो हो चुकी है, बट I hope कि आपको ये सारी चीजें, ये सारे मैटर क्लियर हो चुके हैं। कंपैरिजन दोनों का मत करो, give Cody Rhodes some time, उसको टाइम दो, वो अच्छी चैंपियनशिप रेन देगा, अच्छी चैंपियनशिप रेन होगी मेरे हिसाब से एट द एंड. अभी भले उतनी स्टोरी लाइन्स इंटरेस्टिंग नहीं आ रही है चैंपियनशिप रेन में, बट आगे चलकर अच्छी अच्छी स्टोरी लाइन्स भी इसमें आएंगी। बट हाँ, अगर आप ये सोच रहे हो कि Roman Reigns की जितनी अच्छी होगी या फिर Roman Reigns की चैंपियनशिप रेन से बेटर होगी, तो भाई फिर आप गलत टेंजेंट में हो, बिकॉज ना ही Roman Reigns से बेटर होने वाली है ये चैंपियनशिप रेन, ना ही Roman Reigns के आसपास होने वाली है, क्योंकि वो वंस इन ए लाइफ टाइम थी और उसको Cody Rhodes वाली चैंपियनशिप रेन क्या कोई और चैंपियनशिप रेन उसको नहीं बीट करने वाली है आगे चलकर। वो मतलब करिश्मा ही होगा अगर उससे बेटर कोई चैंपियनशिप। बाकी आप अपने थॉट्स बता सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन में इस पर्टिकुलर स्टोरी लाइन को लेकर।
हो गई।
बाकी वीडियो थोड़ी पसंद आएगी तो don't forget to like and smash subscribe button. मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। Till then love you all and do not give up, just keep fighting.